मथुरा थाना नौझील क्षेत्र में ईट भट्टे पर कार्य करने वाले तीन मजदूरों की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। फूड पॉइजनिंग से मौत की आशंका जताई जा रही है। पुलिस ने तीनों मजदूरों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और जांच पड़ताल शुरू कर दी है। नौझील क्षेत्र में झारखंड के धनबाद निवासी 36 वर्षीय भीमवारी, इसका सगा भाई 34 वर्षीय राजकुमार और साला 35 वर्षीय किशोर अपने परिवार के साथ श्री कृष्ण ईट उद्योग पर मजदूरी करते थे। मंगलवार को तीनों की अचानक तबीयत खराब हो गई। बुधवार को वह अपनी झुग्गी से नहीं निकले तो पड़ोसी मजदूर प्रमोद एवं अन्य जब तीनों की झोपड़ियों में गए तो पता चला कि इनकी तबीयत खराब हो गई है। पड़ोसी मजदूर उन्हें जिला अस्पताल लेकर पहुंचे तो डॉक्टरों ने भीम और उसके भाई राजकुमार को मृत घोषित कर दिया, जबकि किशोर के उपचार के दौरान मौत हो गई। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे एसपी देहात श्री चंद्र ने ईट भट्टा और मृतकों के पड़ोसियों से भी पूछताछ की है। पुलिस ने तीनों मजदूरों के शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। परिजनों की दबी जुबान से कहना है कि मंगलवार की रात को तीनों ने खाना खाया और शराब पी थी। उसके बाद मुंह से झाग आने लगे और तबीयत बिगड़ती चली गई। बताया जा रहा है कि यह झारखंड से दो माह पहले परिवार के साथ तीनों मजदूर नौझील में ईट भट्टे पर मजदूरी करने आए थे। सीएमएस मुकुंद बंसल का कहना है कि इन तीनों मजदूरों को नौझील से उपचार के लिए लाया गया था, जिसमें दो मृत पाए गए थे, जबकि एक मजदूर की उपचार के दौरान मौत हो गई है। फूड पॉइजनिंग की आशंका बताई जा रही है। पोस्टमार्टम के बाद ही मौत का कारण स्पष्ट हो सकेगा।
थाना नौझील क्षेत्र अंतर्गत नानकपुर चौकी के पास एक ईंट भट्टे पर तीन लोगों की मृत्यु की सूचना प्राप्त हुई थी। तीनों मजदूर हैं, धनबाद झारखंड के निवासी हैं। उनके नाम भीम, राजकुमार और रूपचंद्र है। तीनों की मृत्यु की सूचना पर मौके पर पहुंचा पुलिस पहुंची है। परिजनों द्वारा बताया गया है कि यह दो तीन दिन से बीमार थे और संभवतः वह शंका व्यक्त कर रहे हैं कि कोई फूड पॉइजनिंग हुई है, जिसके चलते वो बीमार हुए। उनकी चिकित्सा उन्होंने करवाई है और आज तीनों की डेथ हुई है। फिर भी गहराई से छानबीन की जा रही है और तथ्यों को पड़ताल करते हुए कारणों का सही पता लगाया जाएगा।
हमको भी मालूम नहीं हम सिर्फ साथ में सात बजे रात में जब हल्ला हो गया तो नहीं आने का तो हम लोग साथ में मतलब जो कि हम सोचा अपना जिला जवार का आदमी है तो मदद तो करना है कल मेरे के इस तरह हो जाएगा तो, तो साथ देते हैं। अब कल दिन भर रूम से निकले नहीं। तो हम लोग अपना पथाई कर रहे थे तो पता चला शाम को हम लोग का।
एसपी देहात श्रीश चंद्र का कहना है कि ईट भट्टे पर मजदूरी करने वाले तीनों मजदूरों की पिछले तीन दिनों से तबीयत खराब थी। तीनों की भी मौत हो गई है। तीनों के फूड सैंपल लिए गए हैं। पोस्टमार्टम भी कराया जा रहा है। जांच पड़ताल की जा रही है। जांच के बाद ही मौत का कारण स्पष्ट हो सकेगा। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।